नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 और 31 अगस्त मकर राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, बदनसीब ही होगा जो इसे नजरअंदाज करेगा। जी हाँ दोस्तों, 48 घंटों के अंदर आपको पूरे 10 करोड़ की लॉटरी लगने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आज की इस वीडियो में हम जो बात बताने वाले हैं दोस्तों, इन्हें भूल कर भी मत मिस कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यह आपके कर्मों का फल है जो कि इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि इस वीडियो में हम जो जानकारी देने वाले हैं, अगर आप इन्हें सुन लेंगे तो दोस्तों पूरे 10 करोड़ का लॉटरी आपके हाथों में होगी, जिनसे दोस्तों आप सभी का जीवन पूरी तरह बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इसलिए आज की इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और शुरू से अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी को बता दें कि यह समय अंतराल में जब भी आपको इतने बड़े रकम, इतने बड़ी उपलब्धि मिलने वाली है, तो दोस्तों ऐसे में आपको भी अपने जीवन काल में चार बड़े विशेष बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है, क्योंकि दोस्तों यही चार बातें हैं जो कि ये आपको आपके जीवन काल में आगे नहीं बल्कि पीछे लेकर जा रहे हैं और इन्हीं के चलते आपके जीवन काल में लगातार परेशानियां चल रही है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो बात बताने वाले हैं दोस्तों, इन्हें बिल्कुल ही ध्यान से सुनिएगा। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आपको बता दें कि अब आपके जीवन काल में आपकी कुंडली में तीन बड़े ग्रहों का मिलनसार हो चुका है, जिनके कारण दोस्तों धन लक्ष्मी योग, गज केसरी योग और शुरुआत सुधी नाम के बड़े शुभ योग बनने वाले हैं, जिनके कारण दोस्तों आप सभी को बता दें कि आने वाले समय में आपको धन कमाने के अनेक मौके मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, और यह समय आपको बहुत ही ज्यादा सफलताओं की प्राप्ति होगी, बहुत ही बड़ी कामयाबी आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों आपको बता दें कि अब आपके जीवन काल से सभी प्रकार की परेशानियां खत्म होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यह समय शुक्र ग्रह और शनि की जो स्थिति बनने वाली है, आपकी कुंडली के लिए तो भगवान का वरदान ही साबित होगा। जी हाँ दोस्तों, और यह वरदान आपके पूरे जीवन को बदलने वाला साबित होगा। दोस्तों एक प्रकार से कहें तो यह वरदान आपके कर्मों का ही फल है। जी हाँ दोस्तों, पिछले समय से आप अपने जीवन काल में लगातार दुख झेल रहे हैं, परेशानियां झेल रहे हैं और तमाम प्रकार की मुसीबतों को झेलते हुए आप अपने कार्यों पर डट कर खड़े रहे हैं। दोस्तों बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कार्य को बीच में ही छोड़ देते हैं और चले जाते हैं, लेकिन दोस्तों आपके जीवन काल में जैसी भी परिस्थितियां हो, अब अपना कर्तव्य को कभी नहीं भूले हैं। और दोस्तों इन्हीं की वजह से भगवान माँ लक्ष्मी जो धन के देवता हैं दोस्तों, वो आपकी कर्मों को देखकर आपको बहुत ही बड़ी खुशखबरी यह समय देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि यह समय आपके जीवन काल की सभी प्रकार की जो भी कष्ट हैं, जो भी पिछले समय आपके जीवन काल में चल रही थी, दोस्तों वे सभी कष्ट तो खत्म होंगे ही, साथ ही आपको लाभ के जो मौके मिलने वाले हैं, दोस्तों यकीन मानिए कि आपका पूरा जीवन ही बदल जाएगा, आपका पूरा जीवन ही संवर जाएगा। जी हाँ दोस्तों, साथ ही दोस्तों हम आपको बता दें कि धन से जुड़ी जो भी आर्थिक तंगियां आपको जीवन काल में पिछले काफी समय से चल रहे थे, आपका पीछा नहीं छोड़ रहा था, तो दोस्तों यह समय वो भी समाप्त होने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों धन लक्ष्मी योग के कारण दोस्तों आप सभी के जीवन काल में लाभ के कई मौके खुलने वाले हैं। धन की आवक आपके कुंडली में बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, और इनके कारण आप सभी के जीवन काल में बहुत ही अच्छे अच्छे बदलाव होंगे। तो दोस्तों ऐसे में आपको अपनी तरफ से कोई भी गलती नहीं करनी है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जो बात बताने वाले हैं दोस्तों बिल्कुल ही इन बातों को आप ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो वीडियो को आधे अधूरे देखकर छोड़ देते हैं और बाद में कमेंट करते हैं कि यह चीज हमें समझ में नहीं आया है। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि अगर आपको अपने जीवन काल में इन लाभ को उठाना है तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक देखना ही पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों अगर मुकाम बड़े हैं तो दोस्तों मेहनत भी करनी पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, यह बात अति सत्य है, इसलिए वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें और इन्हें अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से देखिएगा। जी हाँ दोस्तों, इनमें आप सभी महत्वपूर्ण जानकारी को भी जानेंगे कि आने वाले यह दो दिनों के अंदर में आपको किन किन क्षेत्रों को लेकर सावधान रहने होंगे, कौन से कार्य आपके लिए भाग्यशाली होंगे और किन क्षेत्रों में आपको कार्य करने से लाभ की प्राप्ति होगी। और भगवान माँ लक्ष्मी जी के आसीम आशीर्वाद से आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में आपके प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे, तो दोस्तों अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो व्यक्ति वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी लिखेंगे, दोस्तों माँ लक्ष्मी जी की आसीम आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा। जीवन काल में खुशियां आना आपके घर में प्रारंभ हो जाएंगे। तो दोस्तों जरूर लिखिएगा। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें, जिससे कि ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं श्री कृष्ण जी के एक बहुत ही अच्छे परम ज्ञान से, एक बहुत ही अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको आने वाले जीवन काल में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी और यह ज्ञान, यह बातें आगे चलकर आपको बहुत ही कामयाबी साबित होंगे। जी हाँ दोस्तों, कि एक नगर में एक राजा रहते थे।
एक दिन विद्वान संत राजा के नगर पहुंचे। राजा संत के पास गए और उन्हें अपने महल में आने के लिए आमंत्रित किया। राजा ने संत की बहुत ही सेवा की। राजा की सेवा से संत बहुत ही प्रसन्न हुए तथा जाते समय राजा को एक ताबीज देकर गए और राजा से कहा कि जीवन में परेशानियां खत्म नहीं हो रही है और आपको ऐसा लगे कि सब कुछ खत्म हो गया है तो इस ताबीज में एक कागज पर मंत्र लिखा है जिसे पढ़ लेना, लेकिन इससे पहले यह ताबीज मत खोलना। राजा ने संत द्वारा दिए गए ताबीज को गले में पहन लिया। कुछ दिन बाद राजा के नगर में शत्रुओं ने आक्रमण किया। शत्रुओं से राजा की सेना हार गई। राजा अपने प्राण बचाकर जंगल की तरफ भाग गया और छिप गया। उसे गुफा में शत्रु की सैनिक के कदम की आवाज सुनाई दी। फिर राजा को लगा कि मैं फंस गया हूँ और सब कुछ खत्म हो गया है, यह सैनिक मुझे बंदी बना लेंगे। तभी राजा को संत की ताबीज की याद आ गई। राजा ने तुरंत ताबीज खोला और कागज निकाला। उस पर लिखा था, यह समय भी कट जाएगा। राजा को यह पढ़कर थोड़ा सुकून मिला। फिर कुछ देर बाद सैनिक के कदमों की आवाज आनी बंद हो गई। राजा ने गुफा से झांक कर देखा तो सैनिक वहां से काफी दूर चले गए थे। फिर राजा अपने राज्य की तरफ पहुंचा और उसके प्राण बच गए। इससे सीख हमें मिलती है कि अच्छे दिन हो या बुरे दिन हमेशा नहीं रहते हैं। हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि समय बदलता रहता है। बुरा वक्त हो तो यह सोचना चाहिए कि यह समय भी कट जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों श्री कृष्ण जी का यह परम ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो, आप इन्हें समझ पाए हैं तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए कमेंट बॉक्स में लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आने वाले यह दो दिनों के अंदर में स्वयं माँ लक्ष्मी कौन-कौन से कर्मों के फल आपको देने वाले हैं, कौन-कौन से बड़ी खुशखबरी देने वाले हैं, कौन-कौन से चमत्कार करने वाले हैं। आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, स्वास्थ्य, बिजनेस, व्यापार में, आपके प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या खुशखबरियां देने वाले हैं। और यह चार बड़ी विशेष बातें आपको ध्यान रखना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होंगे, जिससे कि यह बातें आपको आगे नहीं बल्कि पीछे लेकर जा रहे हैं। बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों आप सभी को बता दें कि आने वाले इन दो दिनों के समय अवधि में दोस्तों आप किसी भी काम को कठिन मानकर ना छोड़ें। थोड़ी सी मेहनत आपको बेहतरीन सफलता देने वाली है। आज कोई नई बातों को सीखने में भी आपको रुचि बढ़ेगी। साथ ही साथ दोस्तों इन दिनों में आपको खर्चों की भी अधिकता रहेगी। साथ ही साथ आय के साधन बढ़ने से परेशानियां नहीं होगी। इन दिनों का समय आपके लिए बहुत ही अनुकूल है। सामाजिक गतिविधियों में उत्साह बना रहेगा और आपसी संबंधों में भी मधुरता बढ़ेगी।
गंभीर मुद्दों पर चिंता करने की बजाय शांति और धैर्य से जल्दी निदान मिलेगा। आय के नए स्रोत सुलभ होंगे, कोई रुकी हुई पेमेंट भी आसानी से वापस मिल सकती है। दोस्तों, ग्रहों की स्थिति आपके लिए आत्मबल को मजबूत कर रही है। व्यवस्था के बावजूद कुछ समय अपने मन मुताबिक कार्यों के लिए जरूर निकालें। इससे आप अपने अन्य कार्यों में भी अच्छी तरह फोकस कर पाएंगे। प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे लोगों के लिए समय बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, दिन के दूसरे दिन कोई खास कार्य बन जाने से आत्मविश्वास भी बढ़ेगा और अन्य गतिविधियों पर भी ध्यान दे पाएंगे। सामाजिक गतिविधियों में भी आपकी सक्रियता रहेगी। युवा वर्ग अपने करियर को लेकर दूरगामी सोच रखेंगे और सफल भी रहेंगे। अचानक किसी खास व्यक्ति से मुलाकात आपके लिए लाभदायक साबित होगी।
दोस्तों, माँ लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपकी ग्रह कुंडली बहुत ही सकारात्मक बनी हुई है। आप जिस कार्य में हाथ आगे करेंगे दोस्तों, आपको सफलता मिलना तय है। आपकी कोई खास योग्यता और काबिलियत लोगों के सामने आएगी। समय का सदुपयोग करना आपकी क्षमता पर निर्भर करता है। आज का दिन खास तौर पर महिलाओं के लिए बहुत ही अनुकूल बनी हुई है। इन्हें अपना लक्ष्य हासिल करने में सफलता मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों, अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें ताकि कोई भी परेशानी आने पर घबराने की बजाय उसका समाधान ढूंढें। आपको अवश्य सफलता मिलेगी। बिजनेस में भी बेहतरीन ऑर्डर या डील होने की संभावना बनी हुई है। सहज तरीके से इन्हें हल करने का प्रयास करें। नौकरी में किसी प्रोजेक्ट में सफलता मिलेगी। साथ ही साथ दाम्पत्य जीवन में चल रही समस्याओं का हल मिलेगा। परिवार के साथ धार्मिक आध्यात्मिक स्थल पर जाने का भी अवसर मिलेगा। दोस्तों, योजनाबद्ध तरीके से कार्य संपन्न होते जाएंगे और आप काफी हद तक सुकून महसूस करेंगे। कोई पेमेंट आदि मिलने से आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। के साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में माँ लक्ष्मी जी की कृपा से और आपके अच्छे कर्म प्रधान होने के कारण दोस्तों आपके घर में ऐसी खुशखबरियां, ऐसे शुभ समाचार दस्तक देने वाले हैं जिससे कि दोस्तों आपका पूरा परिवार खुशी से झूम उठेगा। दोस्तों, आप अपनी गतिविधियों को नया रूप देने के लिए कुछ रचनात्मक कार्य करेंगे, जिस लक्ष्य को हासिल करने के लिए आप काफी समय से प्रयासरत थे, आज उसके अनुकूल परिणाम हासिल हो सकते हैं। मनोबल तथा आत्मविश्वास भी भरपूर रहेगा। आपने कुछ समय से जो लक्ष्य निर्धारित किया है, आज उस पर काम करने का उत्तम समय है। संतान को भी कोई उपलब्धि मिलने से घर में खुशी भरा वातावरण रहेगा। साथ ही किसी रुके हुए कार्य में भी गति आएगी। इनके साथ साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। कोई भी कार्य करने से पहले उसके सभी पहलुओं पर अच्छी तरह सोच विचार अवश्य करें। पड़ोसियों के साथ व्यर्थ के वाद विवाद से दूर रहें। ध्यान रखें कि दूसरों के मामले में हस्तक्षेप करने से आपकी ही मान सम्मान में भी कमी आ सकती है। बेहतर होगा कि अपने काम से ही मतलब रखें। घर के बड़े बुजुर्गों की सलाह व सहयोग का भी अवश्य अनुसरण करें। इसमें आपको कई प्रकार के सफलता मिलेंगे। व्यावसायिक गतिविधियां निर्विघ्न ही चलती रहेगी। सहयोगियों तथा कर्मचारियों का भी पूर्ण रूप से साथ मिलेगा। आलस के कारण काम न टालें, बल्कि कार्य को समय पर अनुसार पूर्ण करने की कोशिश करें। इस समय व्यावसायिक पक्ष में कुछ महत्वपूर्ण स्थितियां बन रही है।
इसलिए गंभीरता के साथ अपने कामों को अंजाम दें। धीमी गति से चल रहे काम में अब सुधार आएगा। समय मार्केटिंग संबंधी कार्यों को पूरा करने के लिए बहुत ही अनुकूल है। आपको उचित सफलता मिलेगी। व्यवसाय में उत्पादन क्षमता में सुधार आना शुरू होगा। आर्थिक स्थितियां में भी बेहतर होगी। इसमें मार्केटिंग से संबंधित कार्यों को निपटाने की कोशिश करें। प्रॉपर्टी से संबंधित व्यवसाय में कोई बेहतरीन डील होने की संभावना है, लेकिन अपनी पारिवारिक गतिविधियों को किसी के समक्ष भी जाहिर न करें। युवाओं को कारोबार संबंधी प्रयास सफल रहेंगे। किसी की सलाह पर विश्वास करने से पहले उसके सभी पहलुओं पर ध्यान देना भी जरूरी है। दोस्तों, अब बात करते हैं आपके लव लाइफ के बारे में। वैवाहिक संबंधों में मधुरता रहेगी। प्रेम संबंधों में भी भावनात्मक नजदीकियां बढ़ेगी। पति पत्नी के संबंधों में नजदीकियां बढ़ेगी। अपने लव पार्टनर को मैरिज के लिए प्रपोज करने का उचित समय है। पारिवारिक वातावरण उचित बनाए रखने के लिए आपका योगदान जरूरी है। बेहतर होगा कि परिवार के साथ कोई मनोरंजन संबंधी प्रोग्राम बनाएं। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। उचित दिनचर्या और खानपान आपको स्वस्थ और ऊर्जावान बनाकर रखेंगे। गैस और बदहजमी की वजह से शरीर में सुस्ती और थकान रहेगी। खानपान संतुलित रखें। नसों में खिंचाव और दर्द की समस्या बढ़ सकती है। व्यायाम और योगा पर ध्यान देना बहुत ही जरूरी है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, इन उपायों को करने से माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी को लाल बिंदी, चुनरी, चूड़ियां सहित अन्य सोलह श्रृंगार अर्पित करें। इससे सौभाग्य की वृद्धि होती है, साथ ही पति की उम्र लंबी होती है। शुक्रवार के दिन लक्ष्मी स्रोत, कनक धारा स्रोत या फिर श्री सूत का पाठ करें। इससे आपके सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे। तो दोस्तों, बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग आसमानी है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।